So hello everyone, welcome back again. I hope you doing well. और आज का बारिश बहुत ज़्यादा बारिश हुई है, बहुत ज़्यादा। सब जगह आसपास काफ़ी पानी भर गया है और अभी भी बादल हैं, ऐसा नहीं है कि बादल नहीं है, और अभी भी फुहार पड़ रही है। तो यहाँ मैं छत पर आई थी ना, सुबह उठ जाती हूँ तो थोड़ा सा टहलती हूँ, लेकिन आज हो नहीं पाया, बारिश बहुत ज़्यादा थी। और उसके बाद मैं आ भी गई छत पे इसलिए क्योंकि ये जो नाली वगैरह है ना इधर इधर भरी तो नहीं है या कुछ कूड़ा वूड़ा जम गया हो, तो ये चीज़ चेक करने के लिए आ गई, क्योंकि बारिश इतनी ज़्यादा हुई थी कि पूरा छत वत सब भरी हुई है। तो मैंने सोचा चलिए आपके साथ एक क्लिप शेयर करूं। और अभी भी बादल हैं, मुझे लग रहा है ना अभी भी बारिश होगी, कस के जोर वाली होगी। और ये पहली बारिश हुई है यहाँ पर जो इतनी तेज़ हुई है कि सब आसपास भर गया है पानी से। और मैं आपको बादल दिखाऊं, देख सकते हैं ना, ये इस तरफ इतने तेज़ बादल हैं ना, काले काले बिल्कुल। देखिए, तो अभी मुझे लग रहा है कि बारिश होगी और अच्छी वाली होगी। आज से बच्चों के खुल गए हैं स्कूल। क्या क्या मैसेज?
हाँ, कृति को कॉल किया तो कह रही है कि अभी आठ बजे तक तो मतलब अभी छः सात छः साढ़े छः बजे तक बारिश कम हो जाएगी।
हाँ।
अगर हो गई तो फिर आ जाएंगे।
अच्छा अच्छा, तो जा रहे हैं।
वही है ना, अगर स्कूल के टाइम पे अगर बारिश कम हो जाएगी तो सब फिर आएंगे, सब आएंगे।
हाँ हाँ,
अगर स्कूल के टाइम पे अगर बारिश हुई तो नहीं जाएंगे।
ठीक है। तो ये मैं आपको अपनी बालकनी से दिखा रही हूँ, कितना जितने भी खाली प्लॉट पड़े हुए हैं ना, सब में पानी भर गया है। इतने पार्क आप लोग देख रहे हैं ना, ये गर्मियों में इतना सूख गया था, पौधे ऐसे मुरझा गए थे, लेकिन बारिश में देखो कितना हरा भरा हो गया है, बहुत अच्छा हो गया है। ये पार्क हम लोगों के घर के सामने बन रहा है, अभी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, झूले वगैरह नहीं लगी है, चेयर नहीं लगी है, लेकिन बहुत अच्छा ये पार्क बनके तैयार हो गया है। अब सुबह जब भी वॉक वगैरह करने जाना होगा तो मैं यहीं पर जाऊंगी।
तो मौसम के नज़ारे लेने के बाद में आ गई थी मैं नीचे, और नीचे का अपना काम करने। बच्चों के स्कूल खुल गए हैं तो 5 बजे उठ जाती हूँ, और जैसे पहले मेरा रूटीन था वही रूटीन, वरना अभी बच्चों के स्कूल नहीं थे तो थोड़ा लेट भी उठती थी, कभी-कभी उठ जाती थी, क्योंकि एक्चुअली ना आँख तो उतने ही टाइम खुल जाती है, लेकिन बच्चों के स्कूल नहीं रहते हैं तो थोड़ा रूटीन डिस्टर्ब ही चल रहा था। फिलहाल अब से ड्यूटी शुरू हो गई है और पहले दिन बारिश झमाझम हुई है और मुझे बनाना है बच्चों का लंच, क्योंकि अभी तो बच्चे कह रहे हैं कि अभी मतलब उनका पक्का नहीं है कि वो स्कूल जाएंगे कि नहीं जाएंगे, मैसेज या फ़ोन पे बात कर रहे हैं।
क्योंकि लग रहा है ना बारिश की वजह से कहीं रेनी डे ना हो जाए। चलिए फ़िलहाल अपने कामों पर लगते हैं। जैसे ही नीचे आई तो देखा लाइट नहीं आ रही थी। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये हो जाता, हो जाती है ना बारिश में कि लाइट गायब हो जाती है। तो गैस पे मैंने अपने लिए पानी चढ़ा दिया, गर्म पानी सुबह मैं पीती हूँ तो वो पीऊँगी। और आजकल ये एफ्रेश ले रही हूँ, मेरी फ्रेंड मतलब इसमें काम करती है, उसके पास इसकी एजेंसी है हर्बल लाइफ वाली, तो उसी ने ये एफ्रेश मुझे दिए हैं। तो अभी फ़िलहाल कोई नींबू पानी वगैरह नहीं चल रहा है मेरा, ये फ्रेश ही चल रहा है। और अभी मतलब रिसेंटली मैंने लेना स्टार्ट करा है। तो दूध वगैरह निकाल के मैंने रख दिया, थोड़ा नॉर्मल टेम्परेचर में आ जाए, जो सब्जी पूड़ी मैं बनाऊंगी तो वो भी सब निकाल कर रख दिया है। फ़िलहाल मैं पानी पीऊँगी आराम से बैठकर, फिर उसके बाद स्टार्ट करूँगी अपने और डेली के काम। और ड्यूटी शुरू हो चुकी है हम माओ की, जिनके बच्चे स्कूल जाने वाले होते हैं ना, तो उनका तो यही रहता है कि सुबह सुबह लंच बनाओ, बच्चों को तैयार करो। हालांकि मेरे बच्चे अभी इतने छोटे नहीं हैं, तैयार हो जाते हैं और लंच वगैरह तो बनाना ही होता है। झाड़ू पोछा भी इसी बीच मैंने कर दिया था, क्योंकि कहीं खिड़की मेरी खुली रह गई थी पीछे वाले कमरे की, तो वहाँ से पानी आ गया था। तो मैंने सोचा लगे हाँ झाड़ू पोछा भी कर दूँ, फिर उसके बाद लंच बनाती हूँ। और यहाँ हस्बैंड भी उठ के आ गए थे, उन्होंने एक तरफ चाय बना चढ़ा दी और हम मैंने यहाँ पे फटाफट आलू की सब्जी मैं बनाऊंगी और उसी के साथ गर्मा गर्म पूड़ी निकालूंगी, जो बच्चों के स्कूल जाने स्कूल के टिफ़िन में रह, रहेगा। और अभी फ़िलहाल बच्चों का फ़ोन आ चुका था और भी इनके फ्रेंड्स वगैरह का, और स्कूल से मैसेज भी आ गया था कि बारिश बंद हो गई है और स्कूल बंद नहीं है, रेनी डे नहीं हुआ है, तो जिनको आना है मतलब वो आ सकता है। चाय बन गई थी, चाय मैंने पी, फिर उसके बाद बच्चों की टिफ़िन के लिए पूड़ियाँ तैयार कर दी। इन्हें पैक करेंगे गर्मा गर्म पूड़ी। और आजकल बारिश के मौसम में मेरे यहाँ तो सभी का ये फेवरेट है सब्जी, आलू की सब्जी और पूड़ी। और आज था बृहस्पतिवार, तो इसी वजह से मैंने प्याज नहीं डाला। आ, कोशिश करती हूँ मंगल और बृहस्पति को मैं प्याज ना लूँ और ना इस्तेमाल करूँ खाने में, लेकिन ये है मंगल का तो कोशिश ही करती हूँ कि मंगलवार को ना हो। तो ऐसे ही सिर्फ जीरा आलू मैंने बनाया है और इसी के साथ गर्मा गर्म पूड़ी। तो यहाँ पूड़ी मेरी बन गई थी, हस्बैंड भी तैयार होके आ गए थे। और यहाँ दूध निकाल रहे हैं बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चे दूध और ब्रेड थोड़ा सा लेके जाते हैं, मतलब खा के जाते हैं, अदरवाइज़ वो कोई नाश्ता नहीं करते हैं। बारिश थोड़ी देर के लिए रुकी थी, वापस से फिर अपनी स्पीड से बारिश होने लगी। और पता चला कि जहाँ पर थोड़ा सा कहीं पाइप वगैरह बारिश में कट गया है, मतलब जो सोसाइटी का पाइपलाइन है वो कट गया है, तो रास्ते में बहुत पाइप पानी भरा हुआ है। तो हो सकता है हम लोग मतलब गाड़ी से जाने का प्लान हो गया कि गाड़ी से, स्कूटी से नहीं जा पाएंगे बच्चे, तो गाड़ी से जाएंगे। और इसके लिए मैं भी तैयार हो गई थी, बच्चे दोनों यहाँ पे तैयार हैं और इन्हीं के साथ में मैं भी जाऊंगी। अगर उधर से वापसी में भी घर में ना सब्जी कुछ नहीं है, अगर थोड़ी बहुत कुछ सब्जियां मिलेंगी तो मैं वापसी में लेके आऊँगी। सब्जी हुआ, फल हुआ, फूल है, तो ये सब चीज़ें घर में नहीं है, ये मैं लेके आऊँगी वहाँ से। और बारिश का मौसम है तो थोड़ा मैंने सोचा काम निपट ही गया है, बस अब नहाना ही नहाना है, तो मैंने सोचा मैं भी थोड़ा बाहर के नज़ारे लेके आऊँ, क्योंकि इस तरीके का पहली या दूसरी बारिश मुझे बड़ी अच्छी लगती है। फिर उसके बाद जब कीचड़ वीचड़ होने लगता है तब तो लगता है कि कितनी जल्दी बारिश बंद हो और साफ मौसम हो। और यहाँ मैं ताला वगैरह ढूंढ रही थी और उसके बाद मुझे दिख गया रैम्बो।
बहुत लाइट है। लेकिन है तो।
तो यहाँ हम लोग निकल लिए थे, ये हमारी सोसाइटी का गेट है। और रास्ते में वापसी में हमें दिख गया पीकॉक, कितना प्यारा सा पानी पी रहा था। और ऐसे मौसम में पीकॉक जरूर निकलते हैं। और मुझे इतनी अच्छा लग रहा था, मुझे लग रहा था एक बार ये नाच दे, लेकिन उसने नाचा नहीं। खैर, बच्चों को छोड़ने के बाद आ गई घर और इसी के साथ ये सारे मोबाइल वोबाइल सब चार्जर वार्जर सब लगाया। और अदरक वाली चाय एक बार और बन गई, पतिदेव ने बना के दे दी, तो वही चाय मैं पीऊँगी। और थोड़ा बहुत काम रह गया है आ, वीडियो का, वो कर रही हूँ और फिर इसके बाद सीधे मैं नहाने जाऊँगी।
उसके बाद थोड़ा बहुत घर बिखरा हुआ था उसे समेटा और उसके बाद मैंने शावर लिया। और यहाँ पूजा का भी टाइम हो गया था तो पूजा करूँगी। और बारिश नॉन स्टॉप हो रही है, बिल्कुल बंद नहीं हुई। मुझे लग ही रहा था क्योंकि बादल अच्छे खासे थे, काले काले बादल थे, तो मुझे लग रहा था कि बारिश होगी। सोसाइटी में पाइपलाइन एक फट गई तो उसकी वजह से इतना पानी भरा हुआ है कि अच्छा किया है स्कूटी से हम लोग नहीं गए, अदरवाइज़ बहुत दिक्कत हो जाती। गई थी मार्केट इसी उससे कि सब्जी वब्जी मिल जाएगी, लेकिन बारिश की वजह से सब्जियां लगी नहीं थी और जो लगी थी ठेले वगैरह तो बहुत ज़्यादा महंगे थे। तो यहाँ मैं अपने लिए बना रही हूँ नाश्ता और ओट्स का शेक है ये, जिसे मैंने रोल्ड ओट्स ओट्स हैं तो उसे मैंने दूध में भिगोकर रात में रख दिया था, तो ये अच्छे से फूल जाते हैं। और सुबह इन्हें ग्राइंड करके थोड़े से नट्स वगैरह मिला के, हनी लेके, हनी भी मिला देती हूँ थोड़ा स्वीटनेस के लिए, और बहुत अच्छा एक हेल्दी ड्रिंक बनके तैयार हो जाता है। और आजकल मैं इसी तरीके का नाश्ता ले रही हूँ।
क्योंकि कई बार मैंने आप लोगों से शेयर करा ना, थोड़ा वेट बढ़ रहा है, बढ़ क्या रहा है, बढ़ गया है, तो इसकी वजह से बहुत सारे मुझे हेल्थ इश्यूज भी हो रहे हैं। थोड़ा मुझे बीपी का भी लग रहा है कि बीपी भी प्रॉब्लम कर रहा है, बीपी भी लो रह रहा है, तो इस समय बहुत ज़्यादा मुझे दिक्कत महसूस हो रही है। बीच में तबीयत भी थोड़ा गड़बड़ हो गई थी, तो बहुत चीज़ें मैंने अपनी डाइट में चेंज भी किया है, वेट के अकॉर्डिंग भी और उसके बाद हेल्थ के अकॉर्डिंग भी बहुत सारी चीज़ें मैंने चेंज करी हैं। और हो सकेगा तो आने वाले ब्लॉग में आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। वैसे ओट्स का शेक बहुत अच्छा बनता है, मतलब मुझे तो पसंद ही है। आप इसे दूध में या दही में बनाइए और फिर उसके बाद अपने मनपसंद नट्स वगैरह डालिए, बहुत अच्छा लगता है। सो फ्रेंड्स, आज के ब्लॉग का यहीं पर एंड करती हूँ। मिलूंगी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए टिल then bye bye.